हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित मालवीय एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आप जो है एक csc VLE हैं और आप जो है आधार सेवा केंद्र खोलना चाहते हैं तो मात्र पैंतीस सौ रुपये में बिना किसी सर्टिफिकेट के आप जो है आधार सेवा केंद्र खोल सकते हैं। आप कैसे खोल सकते हैं, आज के इस वीडियो में आपको step by step completely information देने वाला हूँ। तो वीडियो यार काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है आप सभी के लिए, तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने वीएलईज ग्रुप में शेयर भी कर दीजिए ताकि सभी लोगों को जो है इसी इन्फॉर्मेशन के बारे में पता चल सके। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमेशा की तरह चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप लोगों तक जो है इसी तरह की इन्फॉर्मेशन आती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप सभी को जानकर हैरत होगी कि आधार सेवा केंद्र या आधार अपडेट की जो आईडी होती है वो मात्र पैंतीस सौ रुपये में प्रोवाइड की जा रही है। अभी दोस्तों, इसके लिए मेरे पास जो है एक फ़ोन आया था जिसमें कि मुझे बताया गया कि गया कि सर अगर आप जो है csc का काम करते हैं तो आप जो है आधार सेवा केंद्र ओपन कर सकते हैं और इसके लिए मात्र आपको जो है पैंतीस सौ रुपये चार्ज किया जाएगा। मतलब पैंतीस सौ रुपये में आप जो है लोगों का आधार अपडेट कर सकते हैं, अंगूठे के माध्यम से आप जो है लोगों को आधार निकाल के दे सकते हैं। जब मैंने उनसे पूछा क्रॉस क्वेश्चन में कि भैया आपने हमारा नंबर कहाँ से निकाला, तो बोले सर आपका नंबर जो लिस्ट होती है डिस्ट्रिक्ट की उसमें डला होता है तो हमको वहीं से आपका नंबर मिला। अब मैंने उनसे पूछा कि अगर आप जो मुझे आधार का आईडी प्रोवाइड कराओगे पैंतीस सौ रुपये में तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, तो उसके लिए उन्होंने कहा कि सर हम आप जो है आपके व्हाट्सअप नंबर पर, जो आप व्हाट्सअप नंबर चलाते हैं वो हमको दे दीजिए, तो उस व्हाट्सअप नंबर पर आप जो है आप अपना आधार कार्ड भेज दीजिए, अपना पैन कार्ड भेज दीजिए और जो क्यूआर कोड होता है हम आपको सेंड करेंगे, उस पर आप जो है पैंतीस सौ रुपये जो भेजेंगे उसकी रसीद हमको भेज दीजिए, तो हम जो है आपका आईडी बना देंगे जिसके माध्यम से आप जो है आधार अपडेट का काम करना स्टार्ट कर देंगे। तो दोस्तों कुल मिलाकर बात यह है कि ये एक फ्रॉड कॉल था। अब दोस्तों आपके साथ भी इस तरह की घटनाएं हो सकती है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, जैसे कि दोस्तों सभी लोगों को पता है कि वीएलईज की सारी इंफॉर्मेशन जो है हर एक डिस्ट्रिक्ट के माध्यम से डली होती है कि कितने वीएलईज काम कर रहे हैं। ये csc में जितने भी सारे वीएलईज हैं उन सभी की एक लिस्ट है जो कि आपको ऑनलाइन कहीं पर भी मिल जाएगी, आप उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। वहां पर आपका नाम और आपका मोबाइल नंबर भी होता है। तो ये लोग जब आपको फोन करते हैं तो डायरेक्टली आपका नाम लेकर फोन करेंगे कि सर आप अमित जी बात कर रहे हैं, आप तो बिल्कुल आपको ऐसा लगेगा कि नहीं यार किसी कंपनी से फोन आया है या csc की तरफ से फोन आया है। तो ये आपको बकायदा इस तरह से लालच देंगे कि हम जो है csc की तरफ से बोल रहे हैं और हम आपको जो है csc के थ्रू आधार का काम प्रोवाइड कराना चाहते हैं। अगर आप जो है ऑनलाइन का काम करते हैं तो आप अपने सेंटर पर आधार का काम भी ले सकते हैं। आप कहेंगे यार ये तो बहुत ही बढ़िया है, पैंतीस सौ रुपये में बिना किसी सर्टिफिकेट का आपको जो है आधार का काम मिल रहा है। तो आप जो है बहुत सारे लोग, ये लोग जो है दिन भर में पच्चीस से तीस लोगों को टारगेट करते हैं, तो इसमें से जो है पंद्रह से बीस लोग या दस से बारह लोग तो फंस ही जाते हैं, क्योंकि सभी को आधार का आईडी लेना होता है और उनको जो है पता भी नहीं होता है कि इतने सस्ते में जो है आधार का आईडी आपको मिल रहा है तो कौन नहीं लेना चाहेगा। तो काफ़ी सारे लोग जो है इस तरह के बहकावे में आ जाते हैं, फिर उनको जो है यहाँ पर पैंतीस सौ रुपये का नुकसान हो जाता है, मतलब कुल मिलाकर उनके साथ में फ्रॉड हो जाता है, ठीक है ना। तो यूआईडीएआई कहता है कि हम जो है किसी भी तरह से पेमेंट नहीं लेते हैं, किसी दूसरे गेटवे से भी हम जो है पेमेंट को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, तो आप जो है कहीं पर भी पेमेंट नहीं करेंगे। इस तरह का अगर आपके पास में कोई कॉल आता है तो आप जो है उसको रिपोर्ट करेंगे।
आप उसको जो है किसी भी तरह का कोई इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करेंगे, आप जो है किसी भी तरह का आप उनको पेमेंट सेंड नहीं करेंगे और आपके पास में ऐसा कॉल आता है तो सबसे पहले आप उसको जो है ब्लॉक करेंगे, किसी भी तरह की उनसे बातचीत नहीं करेंगे। तो दोस्तों मेरे पास में ये कॉल आया था तो मैंने सोचा कि आप सभी लोगों को अवेयर किया जाए, क्योंकि हमारे वीएलई बंधु के साथ में ऐसे फ्रॉड हो जाते हैं, एक एक रुपया करके वो अपने csc सेंटर से कमाते हैं और फ्रॉड लोग जो है एक ही बार में काफ़ी बड़ी रकम उनसे चुरा ले जाते हैं। तो इस तरह की घटना आपके साथ में ना हो, हमारे वीएलई भाइयों के साथ में ना हो, इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने वीएलई ग्रुप में शेयर कर दीजिए ताकि कोई भी इस तरह के बहकावे में ना आए। अब दोस्तों अगर आपको aadhaar center लेना ही है तो आपके पास में यूआईडीएआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इस वाले वीडियो को देख के आप यूआईडीएआई का सर्टिफिकेट बना सकते हैं। उसके बाद में आपको जो है आधार सेवा केंद्र लेने के लिए प्रॉपर तरीके से अप्लाई करना होगा। किस तरह से अप्लाई करना है उसके भी सारे वीडियोस जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आज की इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई नॉलेज और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।